नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कोरोना से कराह रही दुनिया और भारत के लिए दो अच्छी खबर है। पहली ये कि जो ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन है वो ह्यूमन ट्रायल के तीसरे स्टेज पे है और भारत भी उसमें इन्वॉल्व है। और दूसरी अच्छी खबर ये है कि दिल्ली में उनतीस फीसदी से अधिक लोगों में एंटीबॉडी पाई गई है, यानी कि उन्होंने खुद ही कोरोना से लड़ लिया और उन्हें पता भी नहीं चला। इसका दूसरा मतलब herd immunity की तरफ है दिल्ली। अब शरीर में एंटीबॉडीज मिलने का क्या मतलब होता है? इसका मतलब यही होता है कि आपकी बॉडी में कोरोना का आक्रमण हुआ और एंटीबॉडी डेवलप हुई, उसने खुद ही उससे निपट लिया। जब एक सीमा से ज़्यादा लोगों में एंटीबॉडीज मिलती है तो इससे नोवल कोरोना वायरस के प्रति herd immunity डेवलप हो सकती है। यानी कि जितने ज़्यादा लोगों में ये एंटीबॉडी डेवलप हुई तो माना ये जाता है कि अब आप herd immunity की तरफ बढ़ रहे हैं। herd immunity क्या होती है कि बॉडी खुद ही लड़ लेती है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में जब ये डेवलप हो जाता है तब उस स्टेज को ये बोला जाता है। दिल्ली में पहला सीरो सर्वे जो हुआ था वो एनसीडीसी की अगुवाई में 27 जून से 5 जुलाई के बीच में हुआ था, जिसमें इक्कीस हज़ार तीन सौ सतासी सैंपल लिए गए थे और 23.48 फीसदी लोगों में एंटीबॉडी पाई गई थी। इसके बाद ये कहा जाने लगा था कि दिल्ली में एक चौथाई लोगों ने कोरोना को झेल लिया, यानी 50 लाख लोगों में एंटीबॉडी मिली। ठीक इसके बाद जब एम्स में जो वैक्सीन का ट्रायल हो रहा है उसमें लोग ने टेस्ट कराया तो उसमें भी पता चला कि 20% से अधिक लोगों में एंटीबॉडी पाई गई थी। यानी कि दोनों एक तरह से कह सकते हैं सर्वे में एक ही नतीजे निकले, एक में 23.48% और एम्स में आया था 20% के आसपास। अब दूसरा सीरो सर्वे हुआ, क्योंकि दिल्ली सरकार ने यह फैसला किया कि हर महीने इसको कराया जाए, तो दूसरा सीरो सर्वे में उनतीस फीसदी लोगों में एंटीबॉडी डेवलप हुई मिली है। तो इसमें क्या किया गया था कि 18 साल से कम उम्र के 25% लोग शामिल किए गए थे और 18 से उनचास साल के बीच में 50% और 50 साल से ऊपर के 25% लोगों के सैंपल लिए गए थे। इसमें चौंकाने वाले क्या नतीजे आए कि सबसे ज़्यादा 18 साल से कम उम्र के लोगों में एंटीबॉडी मिली है और 28.3% पुरुषों में एंटीबॉडी मिली, जबकि महिलाओं में एंटीबॉडी मिलने का औसत जो है 32.2% है। इसी तरीके से 18 साल से कम उम्र के 34.7% बच्चों में एंटीबॉडी पाई गई और 18 से उनचास साल के बीच में 28.5% लोगों में एंटीबॉडी मिली। 50 साल के ऊपर के लोगों में 31.2% लोगों में एंटीबॉडी पाई गई। तो इस तरीके से रिपोर्ट को लेकर के एक्सपर्ट्स का मानना है कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों में सबसे ज़्यादा एंटीबॉडी मिलना आश्चर्य की बात है। महिलाओं में ज़्यादा एंटीबॉडी मिलना भी बड़ी बात है, क्योंकि घर से ज़्यादा तो पुरुष निकल रहे हैं। महिलाओं और बच्चों को कहा गया और बुजुर्गों को कहा गया घर में रहने के लिए, तो अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या घर के अंदर रहने वाले बच्चे और महिलाओं में एंटीबॉडी का ज़्यादा मिलना कहीं ना कहीं ये साबित करता है कि दिल्ली कोरोना, दिल्ली में काफ़ी हद तक community spread हो चुका है। मतलब एक सकारात्मक सवाल है और एक नकारात्मक सवाल है। घर में जो लोग रह रहे हैं, महिलाएं और बच्चे, उनमें यदि ये ज़्यादा पाया जा रहा है एंटीबॉडी, इसका मतलब कि वो शिकार हुई और एंटीबॉडी से अपने को ठीक कर लिया। और दूसरा प्लस पॉइंट जो सकारात्मक पक्ष है वो क्या है, तो वो ये है कि कम्युनिटी जो herd immunity है वो डेवलप हो रहा है, यानी कि उस दिशा में दिल्ली आगे बढ़ रही है। तो एक तरफ community spread की बात है और दूसरी तरफ herd immunity डेवलप होने की बात है। यदि कंक्लूजन पे आए तो दूसरे सीरो सर्वे में लिए गए कुल 15,000 सैंपल, जिसमें से कि बारह हज़ार पाँच सौ अंठानवे सैंपल की रिपोर्ट सौंपी गई है। 18 साल से कम उम्र के बच्चों में 34.7% बच्चों में एंटीबॉडीज मिली है। 18 से उनचास साल के बीच में 28.5% एंटीबॉडीज मिली है और 50 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों में 31.2 लो, परसेंट लोगों में एंटीबॉडीज मिली है। तो इस तरीके से 28.3% पुरुषों में एंटीबॉडी मिली है और 32.2% महिलाओं में एंटीबॉडी मिली है। ये अच्छी बात है कि लोग खुद ही ठीक हो रहे हैं। अब चलिए देखते हैं कि दिल्ली तो एक हद तक माना जा रहा है कि पीक आकर के लौट गया कि और अब देश के लिए क्या अच्छी खबर आती है और वैक्सीन कितनी जल्दी आती है। आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।